असलाम ईलएक्म दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आज किस विडियो को इन तक देखिए खेंगे कि क्या है आज किस विडियो में लाइव लेके आए ओओ आपके सामने हैं घर और कि अनक इस when completely V बैसे बन रहे हैं और मैं यहां से डेली बेस पे निकार हो तो मैंने सोचा चले विड्रोप प्रूफ आप दोस्तों के साथ इस वेबसाइट का शेर किया जाए तो चलिए दोस्तों जल्दी से जल्दी वीडियो के चैनल चलते हैं और देखते कौन सी वेबसाइड है और कैसे या आपने इससे विड्रोव लेना है फस्टों तो मैं इससे विड्रोव लेने वाला अपने पेयर अकॉंट में क्योंकि यह एक रबल माइनिंग साइड है यहां पर आप पहले मेरा बैलस देख लें सिरुफ मेरे पास 20 रबल मजूद है और डालर में 1.04 डालर मुद हम वि अकॉंट के उपर क्लिकर किसको मैंने आरेडी लोग इन किया हुआ है और मैं अपने अकॉंट में चलता हूं और यहां पर आपको दिखा देता हूं किसमें मेरे पास 10 रबल मजूद हैं जो कि मैं यहां से विड्रोव करने वाला हूं तो 10 रबल का भी मैं विड्रोव है पहले तो आपकी यह पर माइनिंगी स्टाटोगी आपने रिसीव की इंट कर के सको यहां पर क्लिक कर करके इसको यहां पर क्रण्ट बैलन समिले आना कि memfs लाने के पाद यहां पर इंधे वाले इसको यहां तो यहां पर लिखवा है 62345 ठीक है तो यहां पर मैं जल्दी से लिख देता हूं 62345 तो 6234 उसके पाद सब्सक्राइब क्लिक करते हैं जी तो यहां पर हमारा भीडि़ोगा से करना है यहां पर आपको बता दू यहां पर आपर देख सकते हैं यहां पर तो मैं लिख देता हूं जी टैन पहले लिखूंगा ठीक है और यहां पर जी टैन पॉइंट ऊपर है जी थर्टी एट सेंट ठीक है तो थर्टी पूरे कर लेता हूं थर्टी एट उपर वाले रहने देता हूं क्लिक कर दिया तो अब यहां पर देखते हैं तो यह देखें यहां पर जाएंगे यहां पर जाएंगे बीस रबल उपर पॉइंट एटी टू है अभी रीफ्रेश करूंगा तो यह 30 हो जाएंगे क्योंकर यह वैबसाइट इंस्टेंट विड्रो देती यह देता है यहां पर देख सकते हैं विड्रो जो हमें रसीव हो चुका है अभी यहां पर मैं आपको इसकी जो हिस्ट्री उसमें जाकर चेक करवा देता हूं कि रिसेंटली मुझे यहां पर क्या रसीव हुआ है तो यहां पर आते हैं और देखते हैं कि कहां से हमें क्या रसीव हुआ है तो अभ यहां पर यह वाली आईडिया अभी अभी हमें यहां से यह रसीव हो चुका है तो दोस्तों इस वैबसाइट का लिंक और इस वैबसाइट पर काम कैसे करना उस वीडियो को लिंक दोनों आपको मिल जाएंगे इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने बिल्कुल फ्री य अगली वीडियो में दौाओं में याद रखीगा तब तक के लिए अला हाफिज